Hello everyone, welcome to Online Schooling. मैं Priya Mehta और आप देख रहे हैं NCERT Class-7th History का चैप्टर 9, जिसकी दो वीडियोस हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अगर आप नहीं देख पाए तो कोई बात नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि पिछली सारी वीडियोस आप आसानी से देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के टॉपिक के साथ, बंगाल नज़दीक से एक नज़र। किस तरह बंगाल की जो क्षेत्रीय भाषा है उसका विकास हुआ। जब भी हम किसी भी क्षेत्र या किसी भी एरिया की बात करते हैं तो वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो निवासी हैं, उनके द्वारा बोले जाने वाली भाषा को ज़रूर गिनते हैं, है ना। तो बंगाल में जो लोग बोलते थे वो हमेशा बंगाली या बंगला भाषा बोलते थे। और बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि आज भी बंगाली जो है वो सभी लोगों को लगता है कि संस्कृत भाषा से निकली हुई भाषा है, लेकिन अगर हम हिस्ट्री देखें तो हिस्ट्री ये कहती है कि बंगाली भाषा है जो, या जो बंगाल की बंगला भाषा है वो केवल संस्कृत भाषा से नहीं उपजी, बल्कि और इसके और कई सोर्सेज हैं। अब वो कौन से सोर्सेज हैं, कहाँ से इसका उद्भव हुआ है, वो देखते हैं। बात है थर्ड और फोर्थ सेंचुरी की, बहुत समय पहले की बात है। बंगाल और मगध। अब मगध क्या है, जिसको हम दक्षिण बिहार कह सकते हैं। इन दोनों ही क्षेत्रों में यानी बंगाल और मगध के बीच में वाणिज्य संबंध स्थापित हो गया, यानी ट्रेड हो गया, दोनों के बीच में व्यापार संबंध हो गए। अब उसकी वजह से क्या हुआ कि संस्कृत का जो प्रभाव था वो बहुत ही बढ़ता गया। फोर्थ सेंचुरी के दौरान जब गुप्ता वंश हुआ, यानी गुप्ता जब रूलर्स आए थे, तो उस समय उत्तरी बंगाल में अपना उन्होंने बहुत ज़्यादा राजनीतिक नियंत्रण कर लिया, यानी बहुत राजनीतिक जो उनका कंट्रोल था वो धीरे-धीरे बहुत बढ़ता गया और वहाँ पर उन्होंने ब्राह्मणों को बसाना शुरू कर दिया। अब इस प्रकार क्या हुआ कि गंगा की मध्यवाटी की जो भाषाएं थी और संस्कृत का जो प्रभाव था वो और ज़्यादा प्रबल हो गया। सेवेंथ सेंचुरी में जिस समय चाइना के एक यात्री थे जिनका नाम आपने ज़रूर सुना होगा, चीन यात्री ह्यूनसांग, उन्होंने ये पाया कि बंगाल की जो भाषा है वो संस्कृत शब्दों की भाषा का तो प्रयोग हो ही रहा है, लेकिन उसके साथ-साथ उन्हें लगा कि ये जो भाषा है बहुत सी भाषाओं का एक मिक्सचर है, यानी मिक्स्ड भाषाएं हैं इसमें। एट्थ सेंचुरी में पाल शासकों ने अपने अंतर्गत एक नया क्षेत्रीय राज्य बना लिया था और फोर्टीन्थ से सिक्सटीन्थ सेंचुरी के बीच जो बंगाल के सुल्तान थे उन्होंने अपना एक इंडिपेंडेंट रूल शुरू कर दिया था। हमने चैप्टर 3 में पढ़ा भी था कि जिस समय दिल्ली सल्तनत का राज चल रहा था तो बंगाल उनके अंडर नहीं था। अब उसके अलावा जब 1586 की बात की थी हमने तो अकबर ने इस क्षेत्र पर, किस क्षेत्र पर, बंगाल पर पूरी तरह से अपना नियंत्रण ले लिया था और उसको उन्होंने सूबा का नाम दिया था। हमने पिछले चैप्टर्स में किया था, शायद आपको थोड़ा-थोड़ा याद आ रहा होगा।
अब सूबा का नाम तो उन्होंने दे दिया, लेकिन वहाँ की जो प्रशासनिक भाषा थी वो उस समय फारसी थी। लेकिन बंगाल जो थी, बंगाली जो थी, वहाँ की क्षेत्रीय भाषा यानी लोकल लैंग्वेज चल रही थी। अब इससे क्या हुआ कि जब फिफ्टीन सेंचुरी के आते आते जो लोग थे वहाँ पर, जो बंगाली लोग थे वहाँ बंगाल में रहने वाले, तो उन्होंने अपनी उपभाषा बंगाली रख ली। यानी एक लोकल लैंग्वेज जो बंगाली थी उसमें भी सामान्य जो साहित्य थे वो लिखे जाने लगे। अब धीरे धीरे बोलचाल की भाषा भी बनने लगी बंगाली। तो जो पश्चिम बंगाल का हिस्सा था वहाँ पर संस्कृत और बंगाली दोनों ही भाषाओं का इस्तेमाल किया जाने लगा। अब इसके अलावा ख़ास बात ये है कि जो संस्कृत शब्दों का बहुत सारा भंडार है, यानी जो संस्कृत के जो वर्ड्स हैं उनमें से बहुत से वर्ड्स ऐसे हैं जो कि बंगाली भाषा ने ले लिए, यानी अडॉप्ट कर लिए, अपना लिए। उसके अलावा फ़ारसी और यूरोपियन जो लैंग्वेजेस थी, यूरोपियन भाषाएँ थी, उससे भी जो जो वर्ड्स थे वो बंगाली में ले लिए गए। अब बंगाली जो प्रारंभिक साहित्य है उसको दो श्रेणियों में यानी दो टाइप्स में बांटा गया है। पहली श्रेणी कौन सी थी? जो संस्कृत वाली श्रेणी है, और दूसरी जो उससे स्वतंत्र है, यानी पहली श्रेणी में संस्कृत और दूसरी श्रेणी में संस्कृत के अलावा जो और लैंग्वेजेस अडॉप्ट की गई हैं, जो स्वतंत्र हैं संस्कृत से, वो सब हैं। तो चलिए पहले पहली श्रेणी की बात करते हैं, यानी संस्कृत की श्रेणी। संस्कृत महाकाव्यों का जो अनुवाद है यानी मंगल काव्य। अब मंगल काव्य का अर्थ अगर आप समझें तो मंगल यानी शुभ कार्य, तो मंगल काव्य यानी जो वहाँ के स्थानीय देवी देवताओं से संबंधित जो कार्य था उनको हम कहते थे उस समय मंगल काव्य। और जो भक्ति साहित्य जैसे गौड़ीय वैष्णव आंदोलन के जो नेता थे श्री चैतन्य देव जी उनका नाम था, उनकी जीवनियाँ भी लिखी गई थी इसी साहित्य में। ये जो संस्कृत के महाकाव्य थे इसी साहित्य में ये उनकी चैतन्य देव जी की जो जीवनियाँ थी वो भी लिखी गई। अब बात करते हैं दूसरी श्रेणी की। दूसरी श्रेणी में नाथ साहित्य शामिल है, जैसे मैनामती, गोपीचंद के गीत, धर्म धर्म ठाकुर की पूजा और उनकी कथाएं, परिगीत, लोक कथाएं और गाथा गीत। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मैनामती, गोपीचंद और धर्म ठाकुर आखिर हैं कौन? तो चलिए इन्हीं को भी समझ लेते हैं। उस समय नाथ लोग जो थे वो सन्यासी होते थे, जो तरह तरह की यौगिक क्रियाएं किया करते थे। अब ये जो मैनामती हैं ये कौन थी? बताया जाता है कि मैनामती ने अपने पुत्र गोपीचंद को अनेक बाधाओं के समक्ष, यानी बहुत सी मुश्किलें आने के बाद भी संन्यास लेने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेरित किया, प्रोत्साहित किया। और धर्म ठाकुर वहाँ के एक क्षेत्रीय लोकप्रिय देव हैं, जिनकी पूजा अक्सर एक पत्थर या काठ की मूर्ति के रूप में की जाती है। तो इस तरह ये हैं मैनामती, मैनामती के पुत्र हैं गोपीचंद और धर्म ठाकुर हैं वहाँ के लोकप्रिय देव।
तो ये सब था हमने जो पढ़ा बंगाल भाषा के बारे में। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, पीर और मंदिर। बात है सिक्सटीन सेंचुरी की, जब लोगों ने बहुत बड़ी संख्या में पश्चिम बंगाल में कम उपजाऊ वाले क्षेत्र जो थे उनको छोड़कर दलदली इलाकों में प्रवास करना शुरू कर दिया, यानी दलदली क्षेत्रों में वो शिफ्ट हो गए, जंगली क्षेत्रों में वो शिफ्ट हो गए। जब ये सारे लोग जंगल की तरफ भाग गए तो उन्होंने क्या किया कि जंगलों को साफ करके उस भूमि पर खेती करना शुरू कर दिया। और यहाँ पर जो लोग थे वो अक्सर जनजातीय क्षेत्र के लोग थे, जो कि किसान के इस नए समुदाय में मिल गए, शामिल हो गए इनमें। अब मुगलों का जो नियंत्रण था वो धीरे-धीरे बंगाल पर स्थापित हो गया और उन्होंने पूर्वी डेल्टा के जो केंद्रीय भाग थे, जहाँ पर ढाका आपने नाम सुना होगा, ढाका नगर में उन्होंने अपनी राजधानी स्थापित कर ली। ये आपको याद रखना है कि जो बंगाल पर मुगलों ने जब नियंत्रण किया तो उन्होंने अपनी राजधानी ढाका नगर को बनाया। जब लोग बाहर से आते थे यहाँ पर बसने के लिए तो वो चाहते थे कि यहाँ पर जो इनकी ये अस्थिर परिस्थितियाँ हैं इसमें वहाँ के लोगों से वो कुछ मदद चाहते थे कि उनकी कुछ व्यवस्था कर दी जाए या उनको किसी तरह से आश्वासन दे दिया जाए। अब ये आश्वासन और ये सुख सुविधाएँ उन्हें दी वहाँ के समुदाय के नेताओं ने, और ये जो नेता थे ये ज़्यादातर या तो शिक्षक थे या फिर वहाँ के निर्णायक थे। और कभी-कभी तो इनको वहाँ पर ऐसा समझा जाता था कि इन नेताओं के पास अलौकिक शक्तियाँ यानी अद्भुत शक्तियाँ हैं, और इसीलिए लोग प्यार से और आदर से इन्हें पीर का नाम दिया करते थे। और ये जो पीर थे ये ज़्यादातर या तो संत थे या सूफी थे, जो कि धार्मिक अनुष्ठान किया करते थे और धार्मिक कार्यों में अपने आप को संलिप्त किया करते थे, या फिर ये सैनिक या योद्धा भी होते थे। हिंदू और बौद्ध देवी देवताओं के रूप में भी इन्हें माना जाता था और यहाँ तक कि इनकी, इनको जीवात्माओं में भी शामिल किया करते थे। इससे क्या हुआ कि पीरों की जो पूजा पद्धति है वो बहुत ज़्यादा लोगों में लोकप्रिय हो गई और आज भी अगर हम देखें तो बंगाल में मज़ारें बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं। अब शुरू में जब हमने चैप्टर टू और चैप्टर फाइव किया था तो उसमें हमने देखा था कि जितने भी शासक आया करते थे वो धार्मिक भवनों का निर्माण किया करते थे। वो ना सिर्फ भक्ति के कारण बल्कि अपनी शक्तियों का प्रदर्शन करने के लिए इन भवनों का निर्माण किया करते थे। तो चलिए इसी चैप्टर का लास्ट टॉपिक भी कर लेते हैं, मछली भोजन के रूप में। अब आप जानते हैं कि जो बंगाल है वो एक नदीय मैदान है जहाँ पर मछली और धान की बहुत ज़्यादा उपज होती है। अब क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मछलियों की उपज होती है तो यहाँ पर हर जगह पर मछली पकड़ना जो है एक प्रमुख उनका सोर्स ऑफ इनकम होता था। मछली पकड़कर वो अपनी जीवन यापन किया करते थे। और साथ ही साथ बंगाली अगर साहित्य की बात करें तो वहाँ पर जगह जगह पर मछलियों के बारे में आपको देखने सुनने को मिलता है। यहाँ तक कि उन्होंने मंदिरों में और बौद्ध जो विहार होते हैं, उनकी दीवारों पर भी जो चित्रकला का प्रदर्शन किया गया है, उसमें भी लोग मछलियों को साफ़ करते हुए, टोकरी में भरते हुए, बाज़ार ले जाते हुए यही सब दिखाया जाता है। तो ये था हमारा चैप्टर। इसी के साथ ये चैप्टर ख़त्म होता है और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर्स यानी कि आपकी NCERT की एक्सरसाइजेस को सॉल्व करेंगे। तो देखना बिल्कुल मत भूलिए। तो अगली वीडियो तक अपना खास ध्यान रखिएगा। Take care, bye bye.